श्री राम कथा ज्ञान यज्ञ तहसील माधौगढ़ की ग्राम पंचायत कैलोर में स्थित गांव के परिसर में चल रही है। श्री राम कथा के चतुर्थ दिवस पर यजमानों द्वारा व्यासपीठ पूजन के बाद कथा की शुरुआत करते हुए सुंदर भजनों की प्रस्तुति पर श्रद्धालु भाव विभोर होकर खूब नाचे। कथा व्यास आचार्य तेजस महाराज ने कहा कि अनुष्ठानों से भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, जबकि भगवान भावनाओं से प्राप्त होते हैं। संसार में समृद्धि बढ़ी है, लेकिन शांति और तृप्ति कम हुई। आहार शुद्ध होना आवश्यक है। आहार शुद्ध होने पर जीवन का आधार ही अशुद्ध हो जाता है। उन्होंने श्री राम माता जानकी लवकुश से जुड़े अनेक प्रसंगों को कथा द्वारा प्रस्तुत किया। कथा के समापन पर सभी श्रोताओं को प्रसाद वितरित किया गया।